हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं बबली, आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं अपने चैनल Babli Pandey kitchen में।
फ्रेंड्स, विंटर स्पेशल गुड़ नारियल के लड्डू जिसे बनाते समय अक्सर लोगों को प्रॉब्लम होती है, या तो लड्डू हार्ड बन जाते हैं या तो बहुत चिपचिपे से बनते हैं जिसे खाने में दांत में चिपकने लगते हैं। तो आज ये सारा प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगा क्योंकि आज मैं लेके आई हूँ गुड़ नारियल के लड्डू की रेसिपी, जिसे मैंने सही मेज़रमेंट से बताया है। और ये वीडियो देखने के बाद आपके भी लड्डू एकदम परफेक्ट बनेंगे, ना वो हार्ड रहेंगे ना तो चिपचिपे से रहेंगे। तो पूरा वीडियो देखिएगा। आइए झटपट शुरू करते हैं लड्डू बनाना। नारियल की मिठाई बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज का नारियल लिया है और उसे अच्छी तरह से पहले काट के छील के साफ़ कर लिया है। ऐसे मैंने नारियल को तोड़ा है, उसके बाद ऊपर वाला जो ये ब्लैक वाला छिलका होता है उसे नाइफ से या फिर पिलर से छील लें, आसानी से छिला जाएगा। और छीलने के बाद उसे धो लें तो फिर वो एकदम साफ सा निकल आएगा, माने ब्लैक ब्लैक वो नहीं रहेगा बिल्कुल भी। तो यहाँ पे मैंने धो के सब रेडी कर लिया है और इसके बाद इसे रफली काट लेंगे। बहुत बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे आप रफली बस काट लीजिए। और इसके बाद इसे हम डालेंगे मिक्सिंग जार में। तो एक बार में नहीं, दो तीन शिफ्ट में ये काम कर लें। मिक्सिंग जार में डाल के इसे हमें ग्राइंड करना है दरदरा सा, लेकिन ध्यान रखेंगे इसमें पानी दूध कुछ भी ऐड नहीं करेंगे, सिर्फ ऐसे ही मिक्सी को चलाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इसको पीस लिया है और चला मिक्सी चलाते समय चम्मच से मैंने एक दो बारी से चलाया है और इसका टेक्सचर देखिए एकदम दरदरा सा ये पिसा गया है, एकदम परफेक्ट। और इसमें कोई बड़ा टुकड़ा नहीं है, अगर बड़ा टुकड़ा होगा तो उसे फिर से चलाएंगे। इसी तरह से सारे नारियल को दो तीन शिफ्ट में पीस पीस के एक बॉल में रखते जाएंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक पैन रखा है गर्म होने के लिए और यहाँ पे आधा चम्मच घी लिया है मैंने, देसी घी। फ्रेंड्स, बिना घी के इसे आप बना सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा मैंने घी इसलिए लिया है कि नारियल को जब भूनेंगे तो उसमें एक फ्लेवर आता है, तो थोड़ा सा बस हल्का सा घी हमें लेना है, हाफ टी स्पून के बराबर। और यहाँ पे मेज़रमेंट करके नारियल को हम डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने मेज़रिंग कप का इस्तेमाल किया है और इसे अच्छी तरह से भर लिया है, चम्मच से दबाते हुए पूरा मेज़रमेंट का ध्यान रखेंगे, जिससे कि हमारा लड्डू एकदम सॉफ्ट बनेगा, एकदम परफेक्ट बनेगा। तो यहाँ पे मैंने टोटल दो कप नारियल लिया है और अच्छी तरह से दबा दबा के मैंने भर लिया है इसे। ये मेज़रमेंट करना इसलिए ज़रूरी है कि उसके हिसाब से इसमें हम मीठा ऐड करेंगे और लड्डू का टेक्सचर अच्छा होगा। फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे और दो मिनट के लिए नारियल को भून लेना है। ज़्यादा नहीं भूनेंगे, सिर्फ दो मिनट भूनेंगे, जिससे कि थोड़ा सा नारियल का कच्चापन ख़त्म होगा। ज़्यादा नहीं भूनना है, नहीं तो इसका मॉइस्चर सूख जाएगा। इसका मॉइस्चर सूखने नहीं देना है, इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है, इसीलिए फ्लेम को मैंने लो टू मीडियम किया है।
और मीठे के लिए मैं यहाँ पे गुड़ ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए उसी कप से मैंने एक कप गुड़ लिया है और ये सर्दियों का मौसम है तो इसमें गुड़ खाना चाहिए। चीनी के अपेक्षा गुड़ खाना लाभदायक होता है। तो मैंने एक कप गुड़ लिया है और उसे छोटे छोटे टुकड़े में ऐसे मैंने काट लिया है नाइफ से। तो काट के डालेंगे तो वो आसानी से मेल्ट हो जाता है। और हमें पकाने के लिए इसमें कुछ पानी वगैरह कुछ नहीं डाला है। जो नारियल का मॉइस्चर है उसी के साथ गुड़ जो है मेल्ट होगा और वो सही टेक्सचर में आ जाएगा। तो फ्लेम को लो रखेंगे और लो फ्लेम पे ही गुड़ के मेल्ट होने तक इसे हम पकाएंगे। तो इसे लो फ्लेम पे अच्छे से मैंने मिला लिया है और दो तीन मिनट के लिए कवर कर देंगे, जिससे कि इसमें स्टीम बनेगा और वो अच्छी तरह से गुड़ मेल्ट होके पकने लगेगा। तो दो मिनट बाद देखते हैं। दो मिनट के बाद हम कवर हटा के चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसमें गुड़ मेल्ट होना शुरू हो गया है। इसे एक बार हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इसमें हम पकने के लिए लिक्विड पानी वगैरह कुछ नहीं डालेंगे, बस ये लो फ्लेम पे ऐसे धीरे धीरे पक जाएगा और स्टीम से अच्छी तरह से। तो यहाँ एक बार हम मिला लेंगे इसे। अच्छे से मिलाने के बाद देख लेंगे, इसमें देखिए थोड़ा थोड़ा टुकड़ा रह गया है। थोड़ा सा जो टुकड़ा रह गया है उसे भी हम एक बार कवर करके पका लेंगे। कवर करने से ये काम थोड़ा जल्दी हो जाता है। तो फिर से दो तीन मिनट के लिए कवर कर देंगे। और तीन मिनट हो चुका है। तो फ्रेंड्स टोटल पाँच मिनट तक मैंने इसे कवर करके पकाया है। और अब देखिए यहाँ जो भी गुड़ रह गया था वो भी मेल्ट हो चुका है। तो अब हम कवर करके नहीं पकाएंगे, ओपन ही पकाएंगे। तो इसका अभी टेक्सचर अच्छा दिख रहा है, हलवा जैसा टेक्सचर दिख रहा है, लेकिन इसमें बाइंडिंग लाने तक हमें पकाना है। थोड़ा सा चिपचिपा होने तक पकाना है, ऐसा हो जाना चाहिए जिससे कि इसमें बाइंडिंग आने लगे अच्छा सा। तो अब यहाँ पे इसके स्वाद को बढ़ाने के लिए कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। तो फ्लेम को लो ही रखना है। यहाँ पे मैं हाफ टी स्पून डाल रही हूँ इलायची का पाउडर, इलायची को क्रश करके डाल सकते हैं। हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर। फ्रेंड्स ये laddu हम सर्दियों के लिए बना रहे हैं तो इसमें थोड़ा काली मिर्च डालेंगे तो इससे स्वाद भी बढ़ेगा और ये बहुत ही ज़्यादा लाभदायक भी हो जाएगा। इसे अच्छे से मिला लेते हैं। तो फ्रेंड्स अभी पकाते हुए टोटल 12 मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं इसमें से ऑयल रिलीज होने लगा है और ये पैन भी छोड़ने लगा है। तो सही टेक्सचर आने तक इसे पकाना होता है। तो ये एकदम सही टेक्सचर है। तो अब यहाँ पे मैं एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स डाल रही हूँ जो हमारे laddu का स्वाद बढ़ा देगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने लिया है सफ़ेद तिल टू टेबल स्पून और ये रोस्टेड है, मैंने दो मिनट के लिए इसे रोस्ट कर लिया था। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये चीज़ अगर आप इस laddu में ऐड करते हैं, laddu का स्वाद बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। और ये जब खाएंगे बीच में जो क्रंच आएगा तिल का, बहुत ही लाजवाब लगेगा। सर्दियों के मौसम में तिल खाना भी चाहिए, तो इस हिसाब से आप ज़रूर डालिएगा। फ्लेम को मैंने यहाँ ऑफ कर लिया है और पंद्रह मिनट हो चुके हैं। इसे ठंडा होने देंगे। जब ठंडा हो जाएगा तो इसका laddu बनाना शुरू करेंगे। यहाँ पे हमारा मिश्रण ठंडा हो चुका है। पूरा ठंडा नहीं करेंगे, बस इतना कि हाथों से छू सके और अब आसानी से इसका laddu हम बना पाएंगे। तो ऐसा छोटा-छोटा जैसा आप चाहें laddu बना ले, बहुत ईजिली बन जाता है। तो फ्रेंड्स, सॉफ्ट laddu बनाने का यही राज है जो इस वीडियो में मैंने बताया आपको। एकदम गुड़ का मेज़रमेंट भी सही होना चाहिए। गुड़ अगर ज़्यादा हो जाता है तब भी laddu हार्ड होने लगता है और जब हम पकाएं तो इसे बहुत ज़्यादा नहीं, ओवर कुक नहीं करना है। इस तरह से आप टाइमिंग का ध्यान रखेंगे तो laddu परफेक्ट बनेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा laddu बनके तैयार हो गया है। फ्रेंड्स, नारियल के laddu बहुत तरीके से और बहुत बार आपने बनाए होंगे, लेकिन एक बार इस तरीके से गुड़ नारियल का laddu बनाइएगा और वो भी सफ़ेद तिल के साथ, बहुत ही लाजवाब बनेगा। और फ्रेंड्स, मैंने यहाँ एक दिन रख दिया था आपको दिखाने के लिए कि इसका टेक्सचर कैसा होता है। ये देखिए, ऊपर से बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं है, एकदम सूखा सूखा सा है और अंदर जब तोड़ेंगे तो अंदर से एकदम सॉफ्ट है। ये देखिए, वाह, एकदम परफेक्ट इसका टेक्सचर आया है फ्रेंड्स। अक्सर लोगों का प्रॉब्लम होता है laddu हार्ड हो जाते हैं, तो आप इस laddu को ज़रूर बनाइएगा। वीडियो पसंद आए लाइक और शेयर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। Bye bye.